आज के वीडियो में हम लोग Cordless Pressure Washer को repair करना सीखेंगे। इसके मैंने स्क्रू पहले ही अनस्क्रू कर दिए थे, तो मैं इसकी हाउसिंग का अपर पार्ट निकाल देता हूँ। यहाँ पर ये अपर पार्ट है और इसे हमने अलग कर दिया है। इसके बाद आप इंटरनल पार्ट्स देख पाएंगे, जिसमें ये पंपिंग यूनिट है, जिसमें एक मोटर अटैच है। हम इस पंपिंग यूनिट को बाहर निकालते हैं। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा इसके ख़राब होने के दो मुख्य रीज़न हैं। पहला रीज़न है इनलेट पाइप से कचरा जाना, दूसरा बिना पानी के ही इसे सूखा चलाना। तो चलिए मैं इसे खोलता हूँ। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें ये चार स्क्रू जो हैं आपको दिख रहे हैं, एक, दो, तीन और चार। इन्हें हमें खोलना होगा। साथ ही ये चार स्क्रू जो इस साइड लगे हैं इन्हें भी खोलना होगा। लेकिन यहाँ इन्हें खोलने से पहले मैं आपको कुछ ज़रूरी जानकारी दे देता हूँ। यहाँ पर आप आर लिखा हुआ देखेंगे, इस साइड एल लिखा हुआ देखेंगे। तो इस प्रेशर पंप को जब इस डायरेक्शन में आप रखते हैं तो ये राइट और ये लेफ्ट होता है। तो ये पैनल्स दोबारा से असेंबल करते समय आपको ध्यान रखना है। मैं स्क्रू को अनस्क्रू कर देता हूँ। यहाँ पर ये चारों स्क्रू जो है इन्हें हमने अनस्क्रू कर दिया है, जिसके बाद हम इसके पैनल जो है इन्हें निकाल देते हैं। इस तरह से मैंने इस साइड का पैनल निकाल दिया है। अब मैं दूसरी साइड का पैनल भी निकाल देता हूँ। यहाँ पर दोनों पैनल हमने निकाल दिए हैं। अभी मैं आपको कमी भी दिखाऊंगा कि इसमें क्या कमी आई है। पहले ये चार स्क्रू और जो मोटर के हैं इन्हें भी हम अनस्क्रू कर लेते हैं। इस वीडियो में मैं आपको Cordless Pressure Washer को कैसे repair किया जाता है के बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। यहाँ पर इसकी मोटर जो है इसमें कई सारे गियर जो हैं वो हमारे पंपिंग यूनिट के साथ कनेक्ट हैं। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि Cordless Pressure Washer में काफ़ी पावरफुल मोटर का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे मोटर का मॉडल 550 VC two S twenty one V है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये डायफ्राम पंप नहीं है, ये पिस्टन प्रेशर पंप है। और ये जो गियर्स हैं इन गियर्स के द्वारा मोटर से पावर जो है वो हमारे पंप के मेन शाफ्ट, ये अंदर जो शाफ्ट आप देख रहे हैं इसमें ट्रांसफ़र होती है। और इसके द्वारा फिर क्या होता है कि ये जो पिस्टन है, पिस्टन आगे पीछे मूवमेंट करता है। ये पिस्टन है जिसको आप कटा हुआ देख पाएंगे, ये प्लास्टिक का है और सबसे बड़ी कमी यही है कि ये प्लास्टिक का होने की वजह से कट गया। तो यहाँ पर ये आप शाफ्ट देख रहे हैं, इसी शाफ्ट पे मोटर से पावर जो है वो ट्रांसफ़र होती है और ये शाफ्ट बड़ी तेज़ी से घूमती है। अंदर का मैकेनिज्म जो है वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। हमें इस शाफ्ट को पकड़ कर निकालना होगा बाहर। इस तरह से आप देखेंगे मैंने शाफ्ट जो है उसे निकाल दिया है। इसका सेंटर जो है आप देखेंगे शाफ्ट का सेंटर थोड़ा सा आउट रहता है, जिसमें एक बेयरिंग लगी है और इस तरह से आउट रहने की वजह से पिस्टन जो है वो आगे पीछे मूवमेंट करता है। तो यहाँ पर ये जो है शाफ्ट आपने देखी, अंदर का भी पार्ट मैं आपको दिखाता हूँ। जब बेयरिंग का सेंटर थोड़ा सा आउट है और वो तेज़ी से घूमेगी तो पिस्टन आगे पीछे मूवमेंट करता है। तो इस तरह से पिस्टन जो है उसका मूवमेंट होता है। और यहाँ पर अब मैं इस पिस्टन को आपको निकाल कर सही तरह से दिखाता हूँ कि किस तरह की इसमें कमी आई है। ये जो Cordless Pressure Washer है इसे बिना पानी के ही ऐसे चला दिया गया है, जिसकी वजह से इसका पिस्टन जो है वो कट गया है। तो आपको ध्यान रखना है कि इस pressure washer को बिना पानी के नहीं चलाना है ज़्यादा देर तक। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो महंगे Cordless Pressure Washer होते हैं उनमें ये जो पिस्टन है ये स्टील के होते हैं।
और वो कटते नहीं हैं। और ये जो पिस्टन है प्लास्टिक का होने की वजह से रगड़ खाकर कट गया। ये फ्रिक्शन की वजह से, चूँकि सूखा चलता रहा और फ्रिक्शन की वजह से ये कट गया, जिसकी वजह से अब अच्छा प्रेशर जो है वो नहीं बनेगा। बहुत हल्का सा प्रेशर बन रहा था। और यहाँ पर आप देख पाएंगे कि इसमें काफ़ी जगह पे कट्स जो हैं रगड़ के आप लगे हुए देख पाएंगे, काफ़ी सारा स्पेस आ गया है, जिसकी वजह से प्रेशर जो है वो नहीं बन रहा था। और इस तरह के जो सस्ते Cordless Pressure Washer होते हैं, जो कि लगभग दो से तीन हज़ार, चार हज़ार तक रुपए में मिल जाते हैं, इनमें प्लास्टिक के पिस्टन का ही इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप एक अच्छा Cordless Pressure Washer परचेज करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करिए। मैंने वहाँ पर कुछ लिंक दिए हैं जिनमें पिस्टन जो है स्टील के हैं। अब मैं इस पिस्टन का डायमीटर जो है उसे मेज़र करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे कि 12 एम एम का इसका डायमीटर है और अब हम एक नया पिस्टन का निर्माण करने वाले हैं। हमें डायमीटर लगभग सेम रखना है। यहाँ पर आप देखेंगे एल्युमिनियम का ये पाइप है और इसका डायमीटर मैं आपको मेजरमेंट करके दिखाता हूँ। यहाँ पर हम सेम लंबाई के इस एल्युमिनियम के टुकड़े को काट लेंगे। हमें सेम लंबाई में इसे कट कर लेना है। पहले मैं इसका डायमीटर जो है उसे मेज़र करके आपको दिखा देता हूँ। अगर डायमीटर थोड़ा सा ज़्यादा है तो चल जाएगा, लेकिन कम नहीं होना चाहिए। यहाँ पर आप देखेंगे कि इसका डायमीटर जो है वो 12.2 mm आ रहा है, तो ये डायमीटर ठीक है। अगर 12.1 होता तो और ज़्यादा बेटर रहता, क्योंकि यहाँ पर पैनल में वाटर सील्स लगी हैं। अगर डायमीटर कम रहेगा तो वाटर लीकेज होगा। यहाँ पर आप देखेंगे पिस्टन इसके अंदर आसानी से जाना चाहिए, क्योंकि जो पहले पिस्टन लगा था उसका 12 mm डायमीटर था, अब 12.2 है। यहाँ पर वाटर सील्स जो हैं इनमें भी थोड़ा सा घिसाव आया है पुराने पिस्टन के फ्रिक्शन की वजह से, लेकिन ये जो पाइप का टुकड़ा हम ले रहे हैं ये ठीक काम करेगा, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर 12.1 होता तो ज़्यादा और बेटर रहता। तो अब हम क्या करेंगे कि इन सील्स को आपको निकाल कर पहले दिखाते हैं। ये जो वाटर सील है ये वाटर लीकेज होने से बचाती हैं और इनके कटने पर वाटर लीकेज की समस्या आती है। ये बिल्कुल परफेक्ट साइज में है और अच्छे से इसमें पिस्टन जो है वो मूव कर पाएगा। फंसना भी नहीं चाहिए, नहीं तो मोटर पे ओवरलोड रहेगा। तो दोनों वाटर सील्स आपने देखी और अब हम इस पिस्टन का निर्माण करने वाले हैं। तो सबसे पहले इसे हम सेम साइज का कट करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमने सेम साइज का कट किया है और अब हम इस पुराने पिस्टन को कट करके इसी के अंदर फिट करेंगे और मैं इसको कट करने के बाद फिर इसको फिट करके दिखाऊंगा। यहाँ पर आप देखेंगे अभी हमें इसे भी थोड़ा सा घिसना होगा, जिसके बाद ये पिस्टन जो है आसानी से अंदर चला जाएगा और अच्छे से मूवमेंट होना चाहिए, ढीला रहना चाहिए, ज़्यादा टाइट भी नहीं रहना चाहिए। तो मैं ये सारा जो प्रोसेस है उसे करके आपको फाइनल करके दिखाता हूँ। ये सारा प्रोसेस टाइम कंज्यूमिंग है और मैंने काफ़ी प्रयास के बाद इस पिस्टन का निर्माण किया है। इसमें मैंने पुराने पिस्टन को अंदर ही एडजस्ट किया है और आप देखेंगे ये आसानी से अब हमारे जो मेन यूनिट है उसमें फिट हो रहा है। एक साइड से हमने डाला और दूसरी साइड से निकाल लिया। तो यहाँ पर मैंने इसमें भी घिसाई की है और जिसके बाद हमने सही साइज़ में इसे बना लिया है। और साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो पिस्टन है उसमें दोनों साइड पे बंद रहना चाहिए। आप देखेंगे अंदर साइड से ये बंद है, फेविक्विक का इस्तेमाल करके हमने इसे बिल्कुल दोनों साइड पे क्लोज किया है और ये कट है जिसमें बैरिंग जो है वो फिट हो जाएगी और पिस्टन जो है बैरिंग के रोटेट होने पे मूवमेंट करेगा। दोनों साइड पे ये बिल्कुल क्लोज है और यहाँ पर गहराई ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, नहीं तो मोटर पे लोड रहेगा। अब हम इसे फिट करने वाले हैं, तो मैं इस तरह से इसे अंदर फिट करूँगा। आप देखेंगे बड़ी आसानी से पिस्टन जो है वो हमारा अंदर चला जाता है और इसे बिल्कुल सेंटर में करने के बाद अब हम जो बैरिंग वाली शाफ्ट है उसे फिट करेंगे। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस जगह पे आपको अच्छे से ग्रीसिंग करनी है और उसके बाद ही ये शाफ्ट जो है आपको लगानी है। यहाँ पर इस तरह से शाफ्ट जो है हमारी अंदर फिट हो जाएगी। ग्रीसिंग का पूरा प्रोसेस जो है उसे मैंने एक छोटे से वीडियो क्लिप के साथ कॉर्नर पे शेयर किया है, जिसे आप यहीं पर देख पाएंगे कि मैंने अच्छे से ग्रीसिंग की थी और उसके बाद ये सारी यूनिट्स जो हैं, गियर यूनिट्स वगैरह फिट की हैं। तो यहाँ पर मैंने गियर्स जो हैं उन्हें फिट कर दिया है। अब हम मोटर को यहाँ पर फिट करने वाले हैं और इस तरह से मोटर जो है उसे भी हमने सही से अलाइनमेंट किया है और अब हम यहाँ पर स्क्रू जो है उन्हें टाइट करते हैं और उसके बाद हम आगे का प्रोसेस जो है उसे समझेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको टेस्टिंग करके भी यहाँ पर दिखाऊंगा कि किस तरह से पिस्टन जो है वो बैक एंड फोर्थ मूवमेंट करता है। तो उसके लिए हमें एक बैटरी की ज़रूरत होगी। यहाँ पर इस बैटरी में वोल्टेज और करंट का मेजरमेंट भी आपको दिखाई देगा। तो मैं अब पिस्टन का मूवमेंट जो है उसको दिखाने के साथ साथ कितना करंट कंज्यूम हो रहा है वो भी आपको दिखा पाऊंगा। यहाँ पर हमें इस तरह से मोटर में कनेक्शन देने हैं और पिस्टन का मूवमेंट बैक एंड फोर्थ आप देख पाएंगे। साथ ही करंट वन एम्पियर कंज्यूम हो रहा है। तो यहाँ पर अगर ज़्यादा फ्रैक्शन होगा, टाइटनेस होगी, तो यहाँ पर करंट जो है वो वन एम्पियर से ज़्यादा अगर दिखाई देता है तो ऐसी स्थिति में आपकी सेटिंग जो है वो सही नहीं है और उनको आपको फिर से सही करना होगा। आप देखेंगे कि पिस्टन जो है बिल्कुल सही मूवमेंट कर रहा था और किसी तरह की हीटिंग इशू भी हमें देखने को नहीं मिली है। और मैं अब यहाँ पर ये वाटर सील्स जो हैं इन्हें लगाऊंगा। तो आप देखेंगे इस तरीके से वाटर सील्स जो हैं दोनों साइड हमने लगा दी हैं और अब हम यहाँ पर पैनल्स जो हैं उनको फिट करने वाले हैं। अगर आपका Cordless Pressure Washer अच्छा प्रेशर क्रिएट नहीं कर रहा है तो एक और कमी होती है कि वाटर इनलेट पाइप द्वारा कचड़ा जाना। तो यहाँ पर उसके लिए आपको ये जो वॉल्व हैं इनको चेक करना होता है। इस तरह के चार वॉल्व लगे होते हैं, दोनों पैनल में दो दो वॉल्व लगे हैं।
और इन्हें आपको अच्छे से देखना है, किसी तरह की कोई गंदगी या कचरा ना फंसा हो। इस वॉल में आप देखेंगे यहाँ पर कचरा दिख रहा है। तो जब पिस्टन में फ्रैक्शन हुआ था और पिस्टन कटे थे, घिसे थे, ऐसी स्थिति में उनके पीसीज आप देखेंगे कि हमारे वॉल में लगे हुए दिख रहे हैं, तो इन्हें आपको निकालना होगा। अच्छा, दूसरी तरह का भी जो कचरा है वो अगर यहाँ पर फंसता है तो आपका प्रेशर जो है वो अच्छे से क्रिएट नहीं होगा। तो इस तरह से ये जो वॉल हैं इन्हें भी आपको सही से साफ़ कर लेना है। और ज़्यादातर गंदगी या कचड़े की वजह से प्रेशर जो है वो कम हो जाता है। ऐसी स्थिति में पैनल्स को आपको खोलकर और सफाई कर लेनी है। मैं ये जो पैनल है इसे लगाने वाला हूँ और ये लेफ़्ट साइड का पैनल है। आपको ध्यान रखना है कि लेफ़्ट और राइट के पैनल जो हैं वो सही डायरेक्शन में ही आप लगाएं, क्योंकि उन पर लिखा भी होता है। तो यहाँ पर ये जो वॉल है इसे भी हम चेक करेंगे। आप देखेंगे कि किसी तरह का कोई कचरा तो नहीं है। यहाँ पर हमें इसमें भी कुछ कचरा जो है वो दिख रहा है, तो मैं इसे भी निकाल देता हूँ, क्योंकि ये जो कचरा होता है इसकी वजह से जो वॉल है वो सही से काम नहीं करेंगे और प्रेशर अच्छे से क्रिएट नहीं होगा। आप इन वॉल्व को कैसे साफ़ कर सकते हैं इसे खोलकर मैं आपको दिखाता हूँ। आप देखेंगे इसमें छोटे-छोटे लॉक लगे होते हैं और उनको आपको अंदर को पुश करना है, जिसके बाद इसे आप आसानी से खोल पाएंगे। इसमें एक अंदर स्प्रिंग होती है और एक प्लास्टिक का पार्ट और है, मैं इसे भी आपको खोलकर दिखाता हूँ। ये जो वॉल्व होते हैं इनमें वन साइड से वाटर जो है वो इनटेक होता है, दूसरी साइड से वाटर अंदर नहीं जा सकता है। तो इस तरह से एक साइड से वाटर जो है इनटेक करने के बाद वो अगले वॉल्व में चला जाता है और ऐसे ही करके एक हाई प्रेशर जो है वो क्रिएट होता है। हमने वॉल्व को साफ़ कर लिया है और अब मैं इस पैनल को भी लगाने वाला हूँ। ये राइट साइड का पैनल है और राइट साइड का पैनल हम राइट साइड में ही लगाएंगे। तो इसे इस तरह से मैं एडजस्ट कर देता हूँ, जिसके बाद हमारे जो स्क्रू हैं उन्हें अब हम कसेंगे। तो यहाँ पर स्क्रू जो है वो लगेंगे हमारे, तो मैं चारों स्क्रू जो हैं उन्हें लगा देता हूँ और फिर आपको टेस्टिंग जो है वो भी करके दिखाऊंगा और फाइनल टेस्टिंग भी हम करेंगे जब इसमें वाटर इनलेट का पाइप कनेक्ट करेंगे। अभी हम नॉर्मल टेस्टिंग जो है वो करते हैं। मैं बैटरी से सप्लाई जो है इसकी मोटर में देने वाला हूँ और जिसके बाद हमारा पंप जो है वो चालू होगा और इसकी साउंड से भी आपको थोड़ा सा पता चल जाता है कि ये अच्छे से काम कर रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे कि मैं बैटरी से सप्लाई दे रहा हूँ और ये पंप अच्छे से काम कर रहा है। तो अब हम फाइनल टेस्टिंग जो है वो वाटर इनलेट का पाइप जोड़ने के बाद करेंगे। तो उसके लिए हमें सबसे पहले इसे हाउसिंग में फिट करना होगा और फिटिंग जो है बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर मोटर में बस आपको ध्यान देना है कि मोटर में एक रेड टर्मिनल का इंडिकेटर होता है, वहाँ पर आपको बैटरी का रेड वायर जो है उसे कनेक्ट करना होगा। जैसे ये माइनस वाला है, इसे हम इस साइड कनेक्ट करेंगे और जो पॉजिटिव यानी प्लस वाला है, इसमें मोटर में एक रेड इंडिकेशन बना हुआ है, यहीं पे हमें बैटरी का पॉजिटिव जो है वो जोड़ना होगा यानी रेड वायर। जिसके बाद सभी पार्ट्स का अलाइनमेंट सही से देखने के बाद हाउसिंग को पहले की तरह हमें फिक्स कर लेना है। अब यहाँ पर ये सारा प्रोसेस करने के बाद मैं आपको फाइनल टेस्टिंग जो है वो दिखा रहा हूँ। आप देखेंगे हमारा जो Cordless Pressure Washer है ये पहले से भी अच्छा काम कर रहा है और अच्छा सा प्रेशर क्रिएट हो रहा है। अब ये अच्छे से क्लीनिंग जो है वो करेगा। अगर आपको भी कॉर्डलेस tools पसंद है तो कॉर्डलेस tools पे मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है, काफ़ी सारे अच्छे वीडियोस उसमें डले हैं। एंड स्क्रीन में आपको वो प्लेलिस्ट मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.